kiren rijiju से कानून मंत्री का पद छीन लिया जाता है। kiren rijiju इससे खफा नजर आते हैं। तो ऐसे में जो ये नाराजगी दिखाई दे रही है, ये सीधे तौर पर नजर आती है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अपनी ही मंत्रियों के खिलाफ यहाँ पर वो उतरते हुए नजर आ रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना सिद्ध साधने के लिए यहाँ पर अपने ही मंत्रियों के खिलाफ उतर जाते हैं, लेकिन ऐसे में kiren rijiju यहाँ पर जो नाराजगी साफ तौर पर जाहिर नहीं कर पाए हैं, वो उनकी पत्नी करती हुई नजर आ रही है। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। आपको बता दें कि मोदी कैबिनेट में एक बहुत बड़ा बदलाव होता है। इस बदलाव के तहत सुप्रीम कोर्ट के जजों को लेकर जो टिप्पणी करते हैं kiren rijiju, उनके खिलाफ यहां पर प्रधानमंत्री एक फैसला सुनाते हैं और कानून मंत्री के पद से उन्हें हटा देते हैं और भूविज्ञान उन्हें सौंप देते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर kiren rijiju का बयान सामने आता है कि ये फैसला सही है, ये जो पद है ये बहुत बड़ा पद है, मैं इसे संभालता हुआ नजर आऊंगा। लेकिन उनकी नाराजगी साफ तौर पर जाहिर दिखाई दे रही है कि सरकार ने ये फैसला लेकर गलत किया। अब ऐसे में वो तो नहीं बोल पाए, लेकिन उनकी पत्नी उनके जरिए काफी कुछ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कटाक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। उनकी पत्नी की बात करें तो जोरेम रीना रिजिजू हैं और जिस तरीके से वो देखी जा रही हैं, वो लगातार राजनीति से दूर रहती हैं। राजनीति में उन्होंने कदम नहीं रखा है और ना ही वो राजनीति में उतरना चाहती हैं। लेकिन जिस तरीके से kiren rijiju से उनका पद छीना जाता है तो उस पे वो बौखलाते हुए ये कहती हैं कि सरासर ये गलत फैसला है। मोदी कैबिनेट में बदलाव हुआ तो ऐसे में kiren rijiju पर फैसला क्यों सुनाया गया। kiren rijiju की बात की जाए तो यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समर्थन में ही बोलते हुए नजर आए हैं। तमाम तरीके से भारतीय जनता पार्टी का बचाव उन्होंने किया था और यहाँ पर विपक्ष पार्टियों को घेरते हुए नजर आए हैं। लेकिन ऐसे में उनकी सरकार उनके खिलाफ नजर आएगी तो हम क्या करेंगे। तो ऐसे में kiren rijiju से पद छीनना और उसके बाद उनकी पत्नी का बयान सामने आना, ये जाहिर करता है कि ये खुलासे कहीं ना कहीं आने वाले चुनाव से पहले मोदी सरकार पर भारी पड़ने वाले हैं। कर्नाटक का जो रिजल्ट सामने आया है उससे तस्वीरें तो साफ हो गई हैं, ठीक उसी तरह से लोकसभा चुनाव से पहले भी ये तस्वीरें साफ हो गई हैं कि अपने ही मंत्रियों के खिलाफ बगावत करना यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुरी तरह से फंस चुके हैं। अब ऐसे में kiren rijiju की पत्नी का बयान भी सामने इस तरीके से आता है कि जो सांसद है उसको लेकर तो वो कुछ नहीं कह रहे हैं, लेकिन उनके पति पर एक्शन लिया जाता है सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी का बचाव कर रहे थे। अब ऐसे में उनकी पत्नी का बयान जो सामने आ रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पे सीधे सवाल खड़े करते हुए नजर आ रहे हैं। इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय हो सकती है कि क्या वाकई यहाँ पर सरकार ने गलत फैसला सुनाया? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।